ये आज आप सभी के कमेंट के आंसर देते हैं क्योंकि बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं और अलग अलग सारे कमेंट पे वीडियो बनाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, तो एक ही वीडियो में सभी के कमेंट के आंसर मिलेंगे। देखिए, सबसे पहले यहाँ पर एक कमेंट पूछा गया है, जैसे कि आप प्रमाण पत्र के लिए बताई हैं कि फॉर्म भरने के लिए प्रमाण पत्र की भी ज़रूरत पड़ेगी, तो हमारे पास प्रमाण पत्र नहीं है, कैसे प्रमाण पत्र चाहिए? free silaai machine yojna, P M Vishwakarma yojana के बारे में ये पूछ रहे हैं। देखिए, जब आप जनसेवा केंद्र पर ऑनलाइन आवेदन कर देते हैं सिलाई मशीन का, उसके बाद आपके फॉर्म की तीन स्तर की जांच होती है। पहली जांच के लिए अगर आप गांव से हैं तो आपके प्रधान के पास जाएगी जांच, और अगर आप शहर से हैं तो आपके जो वार्ड मेंबर हैं या चेयरमैन हैं नगर निगम में, वहां पर जाएगी जांच। जब जांच के लिए जाएगा तो वो आपको कॉल करके बुलाएंगे और आपको बताएंगे कि आपको एक शपथ पत्र देना है जो तहसील से बनता है, ठीक है, तो वो आपको बनवाना पड़ेगा। वही प्रमाण पत्र होगा जिसमें लिखा होगा कि मैंने पहले किसी सरकारी योजना का लाभ नहीं लिया, मैंने कोई ऋण नहीं लिया है, और मैं जो है ये जो सिलाई मशीन का काम मैंने आवेदन किया है इसमें मैं सिलाई मशीन कार्य करता हूँ, मेरा ये व्यवसाय है, और उसमें आपने जो भी सर्टिफिकेट वगैरह है वो दिखाना है, लगाना है, ये सब कुछ प्रमाण पत्र बनता है, वो तहसील से अपने आप बना देते हैं, सबको मालूम है कैसे बनता है, ठीक है। तो आपको तब प्रमाण पत्र बनवाना है जब प्रधान के पास अप्रूव होने आएगा, वो मांगेंगे, वो मोहर साइन करके आपको जो है लेंगे प्रमाण पत्र और ब्लॉक पे जमा करेंगे। उसके लिए आशा करते हैं कि आपको समझ में आएगा, पहले से आपको ज़रूरत नहीं है। दूसरा है यहाँ पर, मैंने भी फॉर्म भरा है बट फॉर्म तो हम कहीं जमा नहीं किए। ये भी सिलाई मशीन pm vishwakarma yojna का है। आपको फॉर्म भरने के बाद कहीं जमा नहीं करना है। जब आपका फॉर्म जांच होने के लिए प्रधान के पास जाएगा या शहर से वार्ड मेंबर के पास जाएगा तो वो आपसे शपथ पत्र लेंगे, आपके फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वो लेंगे, आपका बैंक पासबुक का फोटोकॉपी जो कुछ भी मांगे डॉक्यूमेंट वो साइन मोहर करेंगे, तो वो खुद ले जाकर ब्लॉक में जमा करेंगे। अगर वो नहीं जमा करते तो आपको जाना होगा जमा करने के लिए, वहाँ जमा तब होगा, पहले से कहीं जमा नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद है हमको भरना है, कैसे भरेंगे? अरे इतनी सारी वीडियो मैंने जानकारी दी है। pm vishwakarma yojna का फॉर्म जन सेवा केंद्र पर ऑनलाइन आवेदन होता है, जाकर करा लीजिए। साइट अगर चल रही होगी तो आपका आवेदन हो जाएगा, इसमें कोई लास्ट डेट नहीं है, ये हर साल इसमें आवेदन होता है। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, दीदी प्लीज़ मुझे बताइए कि सी एल एफ में मैनेजर का इंटरव्यू कैसे होता है, क्या सभी को एक साथ बैठाकर पूछते हैं? देखिए इंटरव्यू के लिए हो सकता है कि अकेले आपको बुलाकर क्वेश्चन पूछें, या दो लोग को बुलाकर पूछें, या तीन लोग को पूछें। मैक्सिमम तो इंटरव्यू अकेले बुलाकर होता है। ऐसा नहीं है कि अकेले आप जाएंगे, वहाँ पर टीम बैठी होती है, वहाँ पर मतलब के जो है और अधिकारी होंगे, बी एम एम होंगे, ब्लॉक से होगा, सी एल एफ से होंगे, वहाँ पर बैठे होंगे, महिला पुरुष जो सर हैं मैडम है बैठी होंगी, आपसे क्वेश्चन पूछेंगी, तो आपको एक एक को क्वेश्चन का आंसर देना होगा, या फिर हो सकता है कि दो दो महिला, वैसे तो ज़्यादातर एक एक महिला का ही आवेदन मतलब कि इंटरव्यू होता है। कुछ इस तरीके से आपको तैयारी करके रखनी है।
अगला है यहाँ पर ग्रेजुएट लिखा है, तो ग्रेजुएट लिखा है, ये तो मैंने एक पोस्ट की थी, आज स्वतंत्रता दिवस है, आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैंने ऑलरेडी एक पोस्ट यहाँ पर कर दी थी। सभी लोगों को आज़ादी के इस पावन पर्व की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं सभी देशवासियों को, सभी हमारे व्यूअर को, सभी हमारे सब्सक्राइबर को, सभी को। तो यहाँ पर एक कमेंट आया, चलिए लाइक करते हैं, thank you so much. अब देखिए यहाँ पर please help me the, please help me दी, मैं क्या हेल्प करूँ यहाँ पर, कौन सी वीडियो आपने देखी है? लखपति दीदी कार्यक्रम की इन्होंने वीडियो देखी है। हम भी करना चाहते हैं, कहाँ पर अप्लाई करें? कहाँ पर अप्लाई नहीं है, आप समूह से जुड़ी हैं, समूह में खुद आएंगी, लखपति सी आर पी दीदी आएंगी, आपको इसकी जानकारी देंगी। या आपको अधिक जानकारी चाहिए तो अपने ब्लॉग पे बी एम एम के पास जाइए, समूह से जुड़ी है तो आपको ब्लॉग से जानकारी मिलेगी, वहाँ पर जाकर जानकारी ले लीजिएगा। फिर अगला है आ, सिलाई मशीन का, ये भी है, ये फॉर्म अभी अभी भरा जा रहा है क्या? आप जनसेवा केंद्र पर जाइए, वहाँ पर आपको जो है पता करना है। साइट अगर चल रही होगी pm vishwakarma yojna की तो आपका आवेदन हो जाएगा। आपको समय समय पर जानकारी करते रहना है। आप अपना फ़ोन नंबर दे सकती हैं, फ़ोन नंबर नहीं दे सकते हैं आप जो है हमें इंस्टा वगैरह पे फॉलो करके डी एम करके क्वेश्चन पूछ सकती हैं। मैंने कई बार आप लोगों को जानकारी दी, इंस्टा पे हमें क्वेश्चन पूछ सकती हैं, इंस्टा पे आप हमें फॉलो करें, वहाँ पे जानकारी ले सकती हैं, ठीक है। तो वो इंस्टा का आपको लिंक इसी चैनल पे आपको मिल जाएगा, देख लीजिएगा, ठीक है। फॉर्म अता भरला तक, ये कोई कहीं का है, मतलब ये भाषा मुझे समझ नहीं आ रही, ट्रांसलेट कर लेते हैं। भरला तब भी नहीं समझ में आ रहा कुछ है। ओके चलो, इनको अलग लैंग्वेज में कुछ लिखा हुआ है, ना हिंदी है ना इंग्लिश है। फिर अगला है, दीदी मैंने भी फॉर्म भर दिया है लेकिन फ़ोन नहीं आया है। देखिए फ़ोन आने में छः महीना भी लग सकते हैं, चार महीना भी लगते हैं, बीस दिन में भी आपका आ सकता है। जब आपका फॉर्म अप्रूव हो जाएगा तभी तो कॉल आएगा, ठीक है। जब आपका पास प्रधान के पास या वार्ड मेंबर के पास आएगा तो वो आपको कॉल करके बुलाएंगे, फॉर्म अप्रूव होगा, फिर जिले पर जाएगा वहाँ अप्रूव होगा, फिर राज्य स्तर पर जाएगा वहाँ अप्रूव होगा, उसके बाद ही होगा। लंबी प्रोसेस है, बहुत सारे फॉर्म पड़े हुए हैं, बहुत समय लग रहा है, तो वेट करिएगा। जब आपका सिलेक्ट अगर फॉर्म सिलेक्ट होता है तो आपको बुलाया जाएगा। बाकी आपको जल्दी फॉर्म का स्टेटस चेक कर सकते हैं, जनसेवा केंद्र पर जाकर जो आपका रजिस्ट्रेशन पंजीकरण नंबर है उससे अपने फॉर्म का स्टेटस चेक कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर गुड लिखा, thank you. उसके बाद इन्होंने जल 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 सखी वाले पे कुछ लिखा है, लखनऊ से जांच आई है, कितना सर्वे कर लेती हो जल सखी और क्लोरीन कितना मिला है ये पूछा जा रहा है। अच्छा जी, ये पूछा जा रहा है। फॉर्म भरना है जनसेवा केंद्र पर आप जा कर के भरिए, वहीं से फॉर्म भरा जाएगा, ठीक है। आ, मैं बी ए सेकेंड ईयर तक पढ़ी हूँ, बेरोजगार हूँ और मुझे भी सिलाई का ट्रेनिंग लेना है। देखिए free silaai machine yojana में केवल ट्रेनिंग मिल रही है, आपको मशीन मिलेगा, आप उससे अपना खुद का रोजगार करेंगे, ये कोई नौकरी नहीं है। लेकिन इसमें पढ़ाई लिखाई भी नहीं मांगी जा रही, बस आपको हुनर आना चाहिए, आप वो काम कर लेती हो, पढ़ाई लिखाई की इसमें कोई ज़रूरत नहीं मांगी गई है, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर है, दीदी आप मुझे इंटरव्यू के पूछे जाने वाले क्वेश्चन बताइए और सबको एक साथ बैठा कर लेते। वही बात है जो आप पहले मैं आंसर दे चुकी हूँ, दो बार इन्होंने क्वेश्चन पूछा है। तो इंटरव्यू में भी आपको वही तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो लिखित परीक्षा में आते हैं, उसी तरीके से आपको आपके जो पद पे आपने आवेदन किया है उसी से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। samuh ki jankari चाहिए, कैसे मिलेगी? मेरे चैनल पर आप विजिट करिए, चैनल पे आपको जो है प्लेलिस्ट में जाकर के बहुत सारी प्लेलिस्ट मिल जाएंगी, वहां पर आप चेक करके वीडियोस देख सकते हैं। वीडियो के सेक्शन में जाएंगे आपको बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी, आप वहां से पूरी जानकारी ले सकती हैं। मैंने सारी जानकारी samuh के रिलेटेड अपने चैनल पर वीडियो अपलोड कर रखी हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है कब तक पैसा आ, मशीन मिलेगा। देखिए जब आपका ट्रेनिंग हो जाएगा उसके बाद आपको ट्रेनिंग पर ही वाउचर मिलेगा, तो वहीं से आपको जानकारी होगी। हमने भी अप्लाई किया था, हमें कोई कॉल नहीं आई उत्तराखंड से। देखिए अब कॉल आएगी जब आपका फॉर्म सिलेक्ट होगा तभी कॉल आएगी, स्टेटस चेक करते रहें। मैं मैम हमारा samuh में एक किस्त जमा है, आर एफ भी आया है लेकिन samuh नहीं चल रहा, क्या करें? आर एफ नहीं आया है, आर एफ भी आया है। अच्छा, samuh में एक किस्त जमा है, आर एफ आया है तो samuh चलाइए, बैठक करिए, आर एफ का पैसा आया है उसका यूज़ करिए, है ना, बैठक करिए, बी एम एम से बताइए। नंबर वगैरह तो आपको नहीं मिल सकता है क्योंकि जो है आप लोग इंस्टा पे हमें फॉलो करके कर सकते हैं, कोई भी जानकारी लेनी हो। बहुत ही सुंदर बताया आपने, thank you so much आपका। जब जब आप रेट पंद्रह हज़ार देंगे क्या हमें वह वापस करना होगा और किस तरह बताएं? मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बनाई है, आप चैनल पे जाकर के देखिए, मैंने पूरी इस पे जानकारी दी है, ठीक है। और लेकिन आप लोग अगर free silaai machine में आवेदन करते हैं pm vishwakarma yojna में तो पंद्रह हज़ार रुपये आपको नहीं मिलेंगे, पंद्रह हज़ार रुपये का ई वाउचर मिलेगा जो आपको रिडीम करा के उसकी एक मशीन मिल जाएगी। फिर आपको मशीन मिल गई, आपको बस हो गया, आपको कुछ वापस थोड़ी करना है। तो पंद्रह हज़ार ना तो आपको वापस करने हैं, बस आपको ये ई वाउचर के रूप में मिलेंगे और आपको उसको इसका मतलब मशीन वगैरह खरीद ले लेनी है जो आपको दी जाएगी, बाकी इसको वापसी वगैरह कुछ नहीं करना है, ठीक है। मैंने तो फॉर्म भी डाला था पर कोई नहीं मिला। देखो बहुत लोग को मिला है लेकिन आपको नहीं मिला है, तो आपने अच्छे तरीके से मतलब जो है फॉर्म नहीं भरा होगा, सिलेक्ट नहीं हुआ होगा, या फिर सिलेक्ट होने में भी टाइम होगा, सिलेक्ट होगा तो मिलेगा। आ, मैं मार्च में फॉर्म भरी हूँ, मेरे पास अभी तक कुछ खबर नहीं है। खबर आएगी भाई, फॉर्म सिलेक्ट होगा तो आपको कॉल भी आएगी, ठीक है। तो सिलाई मशीन को लेकर ओके thank you, यहाँ पर इन्होंने इस वीडियो पे कहा है thank you so much. उसके बाद यहाँ पर कहा है झूठ है फालतू रहा। देखिए बहुत लोग को मशीन मिली है, ठीक है, और आप लोग को अगर नहीं मतलब लग रहा है कि नहीं मिली तो यहाँ पर देखिए फालतू लग रहा है, ये देखिए इन्होंने क्या कहा है, मुझे फ्री में सिलाई मशीन मिली है, मुझे मिली है free silaai machine, मुझे मिली है मशीन, इनको मिली है। देखिए कोई चीज़ फालतू नहीं होती, आपका फॉर्म सिलेक्ट नहीं हुआ, आपको नहीं मिल पाई, जिसका सिलेक्ट हुआ उसे मिली है। देखिए इन्होंने यहाँ पर मशीन के वीडियो पर यहाँ पर कमेंट किया है, देखिए इनको मिली है। तो ऐसे बहुत लोग को मिली, लाखों फॉर्म पड़ते हैं, जिसका सिलेक्ट होगा उसी को तो मिलेगी। तो इस तरीके से आप लोग जो है यहाँ पर देखिए आई सी आर पी का फुल फॉर्म आपने पूछा था, मैंने आपको बताया इंटरनल कम्युनिटी रिसोर्स पर्सन होता है। उसके बाद है यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पे पूछा गया सरकारी नौकरी वैसे samuh में अध्यक्ष या सचिव के पद ले सकते हैं क्या मैडम जी, बताओ प्लीज। सरकारी नौकरी वैसे samuh में अध्यक्ष सचिव या के पद ले सकते हैं, मुझे नहीं समझ आया आपका कमेंट, फिर भी मैं आंसर देती हूँ। जैसे अगर कोई पहले से सरकारी नौकरी में है, ठीक है, तो वो samuh में जुड़ तो सकती हैं, लेकिन samuh से केवल फंड आदि का लाभ ले सकती है, samuh में कोई नौकरी नहीं ले सकती है। और अगर मतलब आप samuh में अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष के पद पर हैं और samuh में कोई नौकरी करना चाहती है तो उस पर आवेदन कर सकती हैं। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आया है, संगीता गोविंद बंसोड़, चार महीने हो गए अभी तक मशीन नहीं मिली। मशीन ऐसे नहीं मिलेगी, फॉर्म सिलेक्ट होगा, जांच होगी, आपका फॉर्म अगर सिलेक्ट होता है तो आपको ट्रेनिंग दी जाएगी, तभी तो मशीन मिलेगी। उसके बाद है दीदी मैंने अभी फॉर्म भरा है, ठीक है आपने भरा है, ओके। और ये मेरी पुरानी वीडियो है, उस पर उन्होंने यहाँ पर लिखा है हेलो मैम कहाँ से, मैं यू पी से हूँ। फिर यहाँ पर पूछा है मानदेय कितना है दी। मैंने इस वीडियो के अंदर सक्रिय महिला का मानदेय पूरी जानकारी सब कुछ दी है, आप लोग प्लीज़ वीडियो को पूरा देखा करें ताकि आपको पूरी जानकारी सही से प्राप्त हो पाए। आधी अधूरी वीडियो देखेंगे तो आपको सही जानकारी नहीं मिल पाएगी, ठीक है। हमारा अभी तक मैसेज नहीं आया, आ जाएगा, आप लोग जो है जो है जब फॉर्म सेलेक्ट होगा तभी तो आएगा। फिर यहाँ पर देखिए पूछा गया कि दीदी मेरा सिलेक्शन I P R में एक साल पहले हुआ था, अब दोबारा सिलेक्शन होने में उम्र निर्धारित की जाएगी या पहले की उम्र के हिसाब से फॉर्म भरने को मिलेगा। देखिए I P R P का जो नौकरी है दो साल के लिए होता है, दो साल के बाद आपका जो है फिर से रिन्यूअल होगा, फिर से आवेदन होगा। तो अगर आपने I P R P के पद पर काम किया तो आपको वरीयता मिलेगी, आप दोबारा फिर से आवेदन करिए और उसमें जो एज बताई गई है वो एज के हिसाब से आपको रखा जाएगा। अगर आपकी एज निकल गई तो आपको आवेदन करने पर दोबारा सिलेक्शन नहीं मिल पाएगा, ठीक है। वरीयता मिल जाएगी, छूट मिल जाएगी, तो हो सकता है कि आपको रखा जाए। ये आप अपने बी एम एम से जानकारी कर लीजिएगा। इस तरीके से बहुत सारे कमेंट आए हुए हैं, मैं यहाँ पर सबके कमेंट पढ़ूंगी तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर लंबी वीडियो हो जाएगी, ठीक है। अमर ज्योति की samuh, यहाँ पर samuh का नाम वगैरह दे रखा है और कुछ नहीं पूछा है। samuh वाला हूँ फॉर्म भर सकते हो क्या, अमर ज्योति करके कुछ है। samuh में जो जुड़ा है वो तो samuh की कोई भी जॉब हो आवेदन कर सकते हैं। दो हज़ार चौबीस में नहीं भरा जाएगा, प्लीज़ बताइए। bc sakhi का फॉर्म, देखिए bc sakhi के फॉर्म जो हैं वो दो हज़ार चौबीस में आएगी वैकेंसी, लेकिन अभी इसकी कोई सूचना नहीं है। जो bc sakhi के पद खाली होंगे या जहां पर नए पद आने वाले होंगे वहां पर इसके लिए जल्दी जो सूचना मिलेगी तो हम आपको वीडियो के माध्यम से बताएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपके मैंने कमेंट बहुत सारे पढ़े हैं, आगे भी आप लोग कमेंट करते रहिएगा, हम आप लोगों को जानकारी देंगे ताकि आप लोगों को सही तरीके से जानकारी हो पाए। तो आज की वीडियो में आप लोगों को बहुत कुछ बताया मैंने। वीडियो पसंद I like और शेयर के चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।